अभी फ़िलहाल हर सब्ज़ी की रेट गिरी हुई है।
बिल्कुल, देखो अभी
किसान के अभी मनोबल टूट गई है।
देखिए साथियों, आपने आठ हज़ार लगाया, तीस हज़ार आया, मतलब बीस हज़ार रुपये का हमें जो है नेट फ़ायदा इसमें होगा।
फ़ायदा होगा। ये मैक्सिमम कम से कम में दस रुपये बिकेगा, ये बीस पच्चीस में भी बिक सकता है।
और
अगर
नमस्कार किसान साथियों साथियों आज हमारे बीच में एक बार फिर से हैं अमित जी, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण और अच्छी और एवं सटीक जानकारी देते हैं, युवा किसान है साथियों। और आप पीछे खेत देख रहे हैं, ये पूरा खेत जो आप देख रहे हैं, ये पूरा इन्होंने बहुत कुछ यहाँ पे लगाया हुआ है साथियों।
सब्ज़ी।
और पत्ता गोभी, मटर, मिर्च, धनिया, टमाटर, बैगन, मूली, आलू, सब कुछ इन्होंने यहाँ पे लगाया हुआ है।
मूली।
और हम इनसे जानेंगे कि आज हम जो यहाँ पर उन्होंने गोभी लगाई हुई है, फूल गोभी, और बहुत ही अच्छा उत्पादन ये करते हैं साथियों, और लाखों में इनकम होती है। लेकिन कैसे होती है, ये किस तरीके से अपना विधि अपनाते हैं खेती बाड़ी में, और क्या-क्या करने की ज़रूरत है, ये सब कुछ हमें आज बताने जा रहे हैं। और हम आज जानेंगे कि जो इन्होंने जो गोभी लगाई है, इसका हमें किस तरीके से फसल करनी है और अच्छा उत्पादन हमें कैसे लेना है। देखिए, हमारा मकसद जो होना चाहिए कि अच्छा फ़ायदा, अच्छा बेनिफिट।
जी, मेरा नाम सम्राट अमित कुशवाहा। मैं अभी फ़िलहाल गोभी के तो रेट गिर चुका है, दो रुपये, पाँच रुपया, चार रुपये पीस बिक रहा है, तो किसानों को मुनाफा है नहीं। ऐसे वो तो गाड़ी किराया ऐसे ही लग जाता है।
बिल्कुल।
फिर भी किसान उसको खेत में नहीं रखते हैं, दुकान पे ले जाते हैं, सेल करते हैं, जिससे कुछ भी पैसा आ जाए, जो लागत लगी है वो आ जाता है।
अच्छा, तो साथियों, खेती बाड़ी की जो सबसे अच्छी बात यही है कि जो हम लागत लगाते हैं वो तो कम से कम निकल ही आती है।
हाँ, वो निकल जाती है।
बिल्कुल। तो आ, कोई भी आप खेती कर रहे हैं या शुरुआत कर रहे हैं तो आप बिल्कुल धैर्य रखें और अच्छे तरीके से, बिल्कुल जो तरीका है खेती का उस तरीके से आप खेती करें। कब दवाई देनी है, कब खाद देना है, कब पानी देना है, ये बहुत ही ज़रूरी होता है खेती बाड़ी में।
जी।
तो आइए, आज आप हमें क्या बता रहे हैं मुझे?
मैं इसको एक बार कैलकुलेटर से दो बार जुताई किए।
अच्छा।
उसके बाद एक बार रोटर किए हैं।
अच्छा।
रोटर करने के बाद ये पलिया बनाए हैं।
हम्म, हम्म।
पलिया बनाने के बाद ये आरके का हाइब्रिड का गोभी का बीज है। अभी फ़िलहाल रेट गिर चुकी है, तो मैं सोचा क्यों ना अठारह से बीस डिसमिल ये पत्ता फूल गोभी है, तो मैं सोचता हूँ कि फिर से प्रयास किया जाए कि क्या रेट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अब गर्मी का मौसम है और अभी फ़िलहाल इसमें थ्रिप्स लगना स्टार्ट हो गए हैं।
अच्छा।
अभी लगाए हुए गोभी को एक हफ्ता हुआ, आठ से दस दिन हो चुका है।
हम्म, हम्म।
और मैं इसको चाहता हूँ कि आप देख सकते हैं कि मेरा खेत कैसा है। आप इसके अभी फिर इसकी गुड़ाई होगी।
अच्छा।
जब हम गुड़ाई करते हैं इसके अंदर तो इसमें डीएपी, यूरिया, इसको हम पूरे खेत में छींट देते हैं। छींटने के बाद हम गुड़ाई करते हैं। इससे एक एक ये फ़ायदा होता है हमको कि वो जो मिट्टी में जो खाद फेंकते हैं वो मिक्स हो जाती है, तो वो पौधा जो है क्या पानी भरने से ऐसे क्या बह जाता भी है और नहीं बहता भी है, नहीं बहता है। मगर इसको अंदर जब ज़मीन में जाता है तो वो जहाँ रहेगा वही दाना वो रुक जाएगा उसका, तो वहीं से जो उसकी जड़ होगी फैलेगी तो वो अपना वो शोषण करना स्टार्ट कर देगी।
अमित जी, ये लगभग कितने एरिया में आपने लगाया गोभी?
ये लगभग पंद्रह से पंद्रह बोल रहे हैं, जैसे अठारह से बीस डिसमिल में है।
अच्छा अच्छा,
तो अपना अंदाज़ लगभग हम लोग बता देते हैं, इतना अनुमान रहता है किसानों को कि हमेशा खेती करते हैं तो अनुमान रहता है।
अंदाज अंदाज। इसमें इसमें लगभग कितना बीज लग गया होगा?
इसमें तीन हज़ार बीज लगी है।
तीन हज़ार बीज लगी है साथियों। मतलब तीन हज़ार में कुछ ख़राब भी हो सकता होगा, डिस्टर्ब होगा।
लगभग मान के चलिए कि आपको तीन हज़ार में तीन सौ से चार सौ एकदम बिल्कुल ख़राब ही हो जाता है।
अच्छा, तो अपन एक मोटा हिसाब, मोटा मान के चलें, मोटा पच्चीस सौ, पच्चीस सौ परफेक्ट मिलेगा साथियों।
कहीं कहीं पौधा सूख भी जाता है तो फिर से लगाते हैं। पच्चीस सौ एकदम फ्रेश मिलेगा आपको।
इसमें खर्चा कितना आया बीज वगैरह, और मतलब एक टोटल खर्चा अगर हम देखें कि कितना खर्चा आ जाता है?
टोटल खर्चा लगभग इसमें सात से आठ हज़ार रुपये तक लग जाएगा, क्योंकि गर्मी में ज़्यादा इसमें दवा स्प्रे करनी पड़ती है।
अच्छा।
और जब ये फ्रूट पे आना स्टार्ट होगा तो इसमें कैल्शियम और पोटास की मात्रा देते हैं, जिससे गोभी जो होता है वो खूब अच्छा सुंदर फूल बनता है, वाइट होगा।
हम्म। अच्छा,
और जिसको वाइट गोभी सफ़ेद होगा तो मार्केट में मार्केट में जो उसकी मांग होती है।
अट्रैक्टिव रहेगा लोग। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, देखने में अच्छा रहेगा तो लोग उसको आकर्षित होंगे।
और हाँ जी, जैसे पता लगे कि अब अभी एक महीने बाद इसमें, अभी तो डीएपी यूरिया डीएपी यूरिया देंगे, तीन बार देंगे, चौथी बार में हम इसमें कैल्शियम और पोटास देते हैं, जिससे हमारा गोभी एकदम बिल्कुल सही होता है, गांठ सही होती है, अच्छी गोभी निकलती है, वाइट कलर की बिल्कुल निकलेंगे।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। तो साथियों, ये बहुत ही जो इम्पोर्टेंट बात है जो जिन्होंने अभी बताई, जो खादों का अपन को जो है बहुत ही ध्यान से आपको इसका इस्तेमाल, मात्रा और कब क्या करना है, ये बहुत बहुत मायने रखता है साथियों।
कब क्या करना है,
तभी आप अच्छा उत्पादन ले सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं।
आगे बढ़ सकते हैं।
और ये हालांकि इनका तो बहुत बड़ा एरिया है, बहुत सारी फसलें इन्होंने लगा के रखी हुई है, लेकिन यहाँ पे एक छोटे से एरिया में इन्होंने गोभी लगाई है। मतलब अगर आपके पास बड़े खेत नहीं हैं, छोटे खेत हैं, तो आप छोटे खेत में भी एक शुरुआत कर सकते हैं। अब इसमें आठ से दस हज़ार का खर्चा है लगभग। तो अमित जी, आठ से दस हज़ार का खर्चा है, लगभग कितना हमें फ़ायदा हो जाएगा इसमें अगर हम बात करें तो?
अगर तीन हज़ार पौधा मेरा लगा है, अगर दस रुपया के रेट से गर्मी में बिकता है तो मान के चलिए कि
हम्म। हम्म।
दस तीस तीस हज़ार चालीस हज़ार के लपेट में हो सकता है गोभी।
तीस हज़ार। बिल्कुल बिल्कुल। तो देखिए साथियों, आपने आठ हज़ार लगाया, तीस हज़ार आया, मतलब बीस हज़ार रुपये का हमें जो है नेट फ़ायदा इसमें होगा।
फ़ायदा होगा। ये मैक्सिमम कम से कम में दस रुपये बिकेगा, ये बीस पच्चीस में भी बिक सकता है।
और
अगर मार्केट में गोभी नहीं रहेगा तो तीस चालीस में भी बिक सकता है।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो वो तो एक
तो ये पचास साठ हज़ार के भी हो सकता है, मगर मैक्सिमम आप इसको आठ हज़ार लगाते हैं तो आप पच्चीस हज़ार से बीस हज़ार रुपये बिल्कुल कमा सकते हैं।
बिल्कुल साथियों, तो देखिए अगर आपके पास ज़्यादा बड़ी जगह नहीं है, छोटी सी जगह है, या आपने पहले से कुछ लगा के रखा हुआ है लेकिन आपके पास कोई छोटी सी जगह एक बाकी है, तो वहाँ पे आप गोभी लगा दीजिए और देखिए निश्चित तौर पर आपको इसमें बहुत फ़ायदा होने वाला है। और मतलब गिरी से गिरी हालत में आपको ये समझ लीजिए कि बीस पच्चीस हज़ार रुपये तो आपको मिलना ही मिलना है, क्योंकि गर्मी में ये आएगी, फसल आएगी और उस टाइम पे गोभी जो है मार्केट में नहीं आती है।
मिलना ही है।
तो इस बात का ध्यान रखें और थोड़ा सा दिमाग से चलें किसान साथियों। अभी क्योंकि किसान साथियों देखिए क्या है, सब्जियों का रेट भी गिर जाता है कई बार, तो हमें बहुत नुकसान हो जाता है।
अभी फ़िलहाल हर सब्जी की रेट गिरी हुई है, किसान के अभी मनोबल टूट गई है।
बिल्कुल, देखो अभी हाँ, तो मनोबल टूट गया, लेकिन अगर हम मनोबल टूट जाता है और हम सोचें कि यार हटाओ, नहीं करना है, तो ऐसा काम हमें नहीं करना है।
नहीं करना है।
हमें दिमाग से चलना है। जैसे कि इन्होंने अभी लगा दी है पत्ता गोभी, फूल गोभी लगा दी है, अब ये जब मार्केट में आएगा तो अच्छा रेट मिलेगा।
जी। फूल गोभी मिलेगा।
और कुछ खास
इसमें जो मेड़ लगी है इस पे हम मूली भी लगा सकते हैं, हम लगाए भी हैं।
जी। अच्छा।
तो अभी जमनेशन नहीं हुआ है, ये पत्ता गोभी लगी थी, अब इसका जमनेशन स्टार्ट होगा। अभी तो ठीक परसों से लगी हुई है, कल परसों की। ये जो मेड़ है इसके ऊपर मूली भी लगी है।
हम्म। तो देखिए साथियों, अब इन्होंने एक चीज़ और बता दी जो कि मुझे नहीं पता था कि मूली भी, ये जो मेड़ दिख रही है आपको साथियों, इसमें इन्होंने मूली भी लगा दी है। मतलब एक ये फ़ायदा और हो गया, मतलब छोटा खेत आपका है लेकिन आप इसमें और भी चीज़ें लगा के फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी इनकी मूली जो है निकली नहीं है क्योंकि अभी अभी इन्होंने लगाया है। और मूली भी, और मूली भी मुझे लगता है थोड़ा सा जब लेट आएगी, जब मार्केट में जो अभी जो आ रही है मूली,
जी, दो दिन हुआ, दो दिन हुआ। हाँ, गर्मी में आएगा तो लगभग दस रुपये रेट से अगर मिलेगा तो आपको पाँच से छः हज़ार मूली में भी मिल सकता।
हाँ, मूली में भी मिल जाएगा साथियों। और मूली के लिए कुछ खास देखभाल करनी हो या कैसा क्या करना है?
जो गोभी पे स्प्रे करेंगे दवाई, वो भी मूली पे ही मार सकते हैं।
हाँ। बिल्कुल, तो देखिए ये बहुत ही कम खर्च में और बहुत ही अच्छा।
मूल मूली में सिर्फ मूली का बीज लगेगा और कुछ नहीं लगेगा। जो गो जो गोभी वोभी में खाद लगता है, जो मेड़ पे मूली लगती है उसमें ज़्यादातर डीएपी यूरिया कम लगता है।
हाँ।
जो गोभी में डालते हैं वही छिट गया, उसी से तैयार हो सकता है।
देखिए बहुत ही बहुत ही अच्छी जानकारी आज हमको मिली साथियों। और वीडियो को <clears throat> आप ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा अमित जी के लिए। अमित जी बहुत ही अच्छी तरीके से हमें जानकारी दे रहे हैं। और कोई भी समस्या, कोई भी सवाल आपका हो तो आप हमें कमेंट करिएगा, हम आपको पूरी जानकारी देंगे। अमित जी आपको सारी चीज़ें बताएंगे। तो साथियों, वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आते हैं। अमित जी, आप सभी का धन्यवाद।
धन्यवाद।